नमस्कार। शिक्षा एक ऐसा निवेश है जिसका मुनाफा हमें जीवन भर मिलता है और पुनः प्रयास करने में कभी भी आपको घबराना नहीं चाहिए, क्योंकि पुनः प्रयास जब आप करेंगे तो वो शुरुआत शून्य से न होकर अनुभव से होगी। और अनुभव की बात आई तो Geography में प्रैक्टिकल वर्क यानी रियलिटी में आपने कुछ थ्योरेटिकल पोर्शन पढ़ना होता है और कुछ प्रैक्टिकल आपने करने होते हैं, और प्रैक्टिकल में अहम भूमिका निभाती है आपकी प्रैक्टिकल वर्कबुक। ठीक है, तो प्रैक्टिकल वर्कबुक आपकी इस प्रकार की एक फ़ाइल आती है, ठीक है, जिसमें दो टाइप्स के पेजेस होते हैं। मैं यहाँ से दिखाता हूँ दूसरी फाइल से। ठीक है, प्रैक्टिकल वर्कबुक ऐसी होगी जिसमें, अ, कुछ लाइनदार पेजेस होते हैं, जैसे ऐसे आप देखेंगे तो ऐसे लाइनदार पेजेस आपको मिलेंगे जो दोनों ही तरफ से आपने यूज करने हैं। लाइनदार पेज जब भी यूज करोगे तो बहुत साइड से यूज करेंगे, और जो वाइट पेज जिसके ऊपर आपने कोई चित्र या कोई डायग्राम या मैप बनाना है तो वो वाइट पेज पर आप वन साइड यूज करेंगे। ठीक है, तो ये तो है फाइल आपकी। अब बात करते हैं कि फाइल में आपने किस प्रकार से काम करना है। तो practical work in geography plus one में ये पार्ट वन रहेगा, प्लस टू में पार्ट टू रहता है। दोनों का बनाने का तरीका एक ही है। टीचर की गाइडलाइन के अनुसार आपने चैप्टर के हिसाब से इस पर काम करना होता है, और फाइल आप जितनी अच्छी बनाएंगे तो उसका जो आउटलुक है यानी उसका इम्प्रेशन है, क्योंकि प्रैक्टिकल एग्जामिनर जब आते हैं तो हालांकि उनका मुख्य सरोकार तो आपकी प्रैक्टिकल नॉलेज और थ्योरेटिकल नॉलेज जो आपने, अ, साल भर में प्राप्त की होती है उससे होता है, लेकिन इसका जो आप अच्छे ढंग से बनाते हैं, इसको आप बहुत बढ़िया, अ, डेकोरेट भी करिए, लेकिन बहुत एक्सेस मत करिए, इसको सिंपल और सोबर रखिए, यानी बहुत अच्छी रखिए। जैसे अभी आप देख रहे हैं इसमें मोस्टली आपने ब्लैक पेन, अ, हेडिंग के लिए यूज कर सकते हैं, ब्लैक स्केच पेन और ब्लैक बारीक पेन वाला पेन आप यूज करिए, अ, खासकर वाइट सीट पर। और जो रिटर्न वाली सीट है यानी लाइनदार पेज है उस पर आप बोथ साइड यूज कर सकते हैं। तो अभी हम बात करेंगे plus one geography practical work की। तो इसमें आप क्या-क्या करेंगे, तो जो एक तो आपने सबसे पहले पेज पे जो पहली सीट थी वो लिख दिया प्रैक्टिकल वर्क इन Geography. फिर नेक्स्ट आप वाइट सीट लगाइए, उस पर अपना नेम लिखिए, अपना क्लास लिखिए। यहाँ पर जैसे मैंने सेक्शन लिखा है प्लस वन के लिए तो सेक्शन लिख सकते हैं, प्लस टू में है तो प्लस टू में आपने सेक्शन लिखने की आवश्यकता नहीं होती, यहाँ पर आपका जो बोर्ड रोल नंबर है वो आ जाएगा। ठीक है, तो यहाँ जो रोल नंबर है, यहाँ क्लास रोल नंबर लिखेंगे, यहाँ गाइडेड बाय, जैसे मान लो यहाँ पर मैं गाइड कर रहा हूँ तो मेरा नाम आएगा, जहाँ आपका जो टीचर होंगे आप उन टीचर का नाम यहाँ पर लिखेंगे, क्योंकि उनके दिशा निर्देश पर आप ये फाइल तैयार कर रहे हैं। इसी प्रकार से जैसे आप फर्स्ट पेज पे फिर यहाँ पर इंट्रोडक्शन रखिए कि आपके जो चैप्टरों का इंडेक्स है वो बनाइए कि किस पेज पे आपने कौन से चैप्टर को इसमें एक्सप्लेन किया है। तो जैसे प्लस वन में ये छः चैप्टर हैं तो इन्हीं को आपने एक्सप्लेन करना है। तो लाइनदार पेज पे पहले आप देखेंगे ऊपर आपने बढ़िया चैप्टर का नेम लिखना है, फिर उसके बाद ये काम आप लिखेंगे। अब जैसे मान लो मैंने इसको एक पेज पे लाया है तो ये आपका हो सकता है कि एक पेज की बहुत साइड में आए, तो आप अच्छे ढंग से हेडिंग डालेंगे। जो मेन हेडिंग है उनको थोड़ा बोल्ड रखिए, जो सब हेडिंग है उनको थोड़ा सा, जो नॉर्मल आपका टेक्स्ट होगा उससे थोड़ा सा उसका फॉन्ट बड़ा रखिए। इसी प्रकार से आप आगे देखेंगे तो देन आप लिखेंगे इसमें फर्स्ट चैप्टर में हिस्ट्री ऑफ मैप मेकिंग, तो ये आपका चैप्टर मैप से रिलेटेड है तो इसकी हिस्ट्री आप लिखेंगे, ये सारा लिखिए। देन क्लासिफिकेशन ऑफ मैप्स, यानी उसकी टाइप्स ऑफ मैप्स आप इसमें बताएंगे और वो भी उनके बांटने के आधार क्या क्या हैं। तो ये मेन है आपका पेज का हेडिंग हो गया, फिर ये टॉपिक का हेडिंग हो गया, फिर ये टॉपिक्स के सब हेडिंग हो गए। तो इनको आप अपनी लाइनदार पेज पे लिखिए। जब ये आएगा तो इसको आपने वाइट सीट पे बनाना है, ठीक है। और इसमें जैसे मान लो मैंने कुछ आपको हाईलाइट करके दिखाया है तो आप इसको ऐसे थोड़ा बहुत डेकोरेट भी कर सकते हैं, पेंसिल की शेडिंग कर सकते हैं ताकि ये थोड़ा सा प्रभावशाली लगे। सीट पर इस ढंग से बनाइए कि आपकी जो पूरी सीट है उस पर ये बहुत छोटा ना हो और इतना भी बड़ा ना हो कि इसका फॉन्ट आपका पेज से बाहर निकले या वो लाइन डबल हो जाए। तो ये कोशिश करिए कि ऊपर की ये जो लाइन है वो सिंगल लाइन में ही आ जाए टॉपिक के अनुसार। तो देन ये फिर रिटर्न वर्क पे आप करेंगे लाइनदार पेज पे, ठीक है। ये भी सारा आप लाइनदार पेज पे ही लिखेंगे। यदि आपका ये एक पेज पे आता तो एक पे लिखिए, ये दोनों एक पे आ जाते हैं तो एक पे आप इसको लिख सकते हैं, अदरवाइज बहुत साइड यूज करिए। देन आप ये वाला इमेज जो है वाइट पेज पर बनाएंगे, ये डायरेक्शन को रिप्रेजेंट करता है। और इसको बनाते समय ध्यान रखेंगे, सबसे पहले आपने एक सेंटर पॉइंट लेना है और उससे नॉर्थ और साउथ को बनाइए पहले और फिर वेस्ट और ईस्ट वाले को। फिर उनके बिल्कुल बीच में आपने इनकी सब डायरेक्शन दिखानी है और फिर उनके बीच में इनकी जो और जो ब्रीफ होती हैं उन डायरेक्शन को, यानी Geography के अनुसार 16 दिशाएँ मानी गई हैं, तो आप इन 16 दिशाओं को रिप्रेजेंट करेंगे। और लिखते समय कई बार विद्यार्थी क्या करते हैं कि यहाँ से लिखते हैं, इनको बिल्कुल यहाँ पर तिरछा लिख देते हैं। नहीं, जैसे आप यहाँ देख रहे हैं ना, बिल्कुल सीधे लिखे गए हैं पेज के अनुसार, तो ऐसे आप सीधा इसको लिखेंगे। इसको अपने हिसाब से आपने टेढ़ा नहीं घुमाना है। देन आएगा चैप्टर नंबर टू। तो लाइनदार पेज पे आप जहाँ पर भी लिखेंगे तो नए चैप्टर की नए पेज से शुरुआत करिए, वहाँ पर ऐसे आप ये लिखने का काम करेंगे लाइनदार पेज पर। ये आप वाइट पेज पर बना सकते हैं, सिंपल पेंसिल से यूज करिए या पेन से यूज करिए। तो ये मेन हेडिंग स्टेंसिल भी आप यूज कर सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पर भी कंप्यूटर से स्टेंसिल के माध्यम से ही इसको यहाँ पर लिखा है। ठीक है, ये आप पेंसिल से लिखिए, ये आप पेन से लिख सकते हैं। कोशिश करिए कि आप वाइट सीट पर ब्लैक पेन और ब्लू पेन या पेंसिल, इन तीन का ही यूज करें। ठीक है, स्केच पेन यूज कर सकते हैं। ये आप लाइनदार पेज पे लिखेंगे, ये भी लाइनदार पेज पे ही लिखना है। कुछ एक को आप टेक्स्ट का बैकग्राउंड जो है उसको हाईलाइट भी कर सकते हैं। ठीक है, तो ये सारे क्वेश्चंस हैं जिनको आप सोल्व करेंगे लाइनदार पेज पे। ये आप लिखेंगे या बनाएंगे वाइट सीट पर। तो ये जैसे इसमें हमने मैप स्केल को दिखाया है ग्राफिक्स या बार स्केल के रूप में, तो आप इसको पेंसिल की शेडिंग से यूज कर सकते हैं, स्केच पेन भी यूज कर सकते हैं। जैसे मैंने एक ही पेज पे दो को रिप्रेजेंट किया है, तो आप ऐसे भी कर सकते हैं। और आप चाहें तो यदि आपके पास फाइल में पेज सफिशिएंट है तो आप एक पेज पर एक स्केल भी बना सकते हैं। देन आएगा चैप्टर नंबर तीन, तो वही प्रोसेस आप अपनाएंगे, इनको सारे को आप लिखेंगे लाइनदार पेज पे, ये भी सारा लाइनदार पेज पे लिखना है। ठीक है, और ये आ गया आपका लैटिट्यूड से रिलेटेड। ये जनरल नॉलेज के लिए भी आपका बहुत बढ़िया चैप्टर है जो आपको लैटिट्यूड एंड लॉन्जिट्यूड दोनों के बारे में अच्छे ढंग से बता देगा। आप सीखेंगे, बहुत सारे जनरल नॉलेज के क्वेश्चन हैं, इन सबको आप लाइनदार पेज पे लिखते चलेंगे। ठीक है, तो इनको लगातार लाइनदार पेज पे लिखिए। फिर आ जाएगा ये मेडिटेरेनियन ऑफ मेरिडियंस ऑफ लॉन्गिट्यूड्स। तो ये डायग्राम आप बनाएंगे अपनी वाइट सीट पर। ध्यान रखेंगे कि जो जीरो डिग्री साउथ पोल और जीरो डिग्री नॉर्थ पोल है, सभी जो लॉन्गिट्यूड लाइन है वो इस पे, लॉन्जिट्यूड लाइन इस पे मिल जानी चाहिए सेम पॉइंट पर आकर। तो इस ढंग से आप इसको अच्छे ढंग से डायग्राम को बनाएंगे। कुछ अपनी प्रैक्टिकल जो बुक है उसकी मदद लीजिए, कुछ अपने टीचर्स की मदद लीजिए कि सर इसमें हम कैसे एक्सप्लेन करें। सेम आप ध्यान रखेंगे कि जो लॉन्जिट्यूड लाइन होती है, देशांतर रेखाएं होती हैं, इनमें इक्वेटर के पास सबसे ज़्यादा दूरी होती है जो लगभग 111 किलोमीटर पॉइंट चालीस यानी 111.40 किलोमीटर होती है नॉर्मली, ठीक है। और पोल पर ये दोनों रेखाएं दोनों ओर मिल जाती हैं, तो इस बात का ध्यान रखेंगे। देन आप ये कंपैरिजन आप रिटर्न सीट पर करेंगे, इसको भी आप रिटर्न सीट पे लिखिए, इन सबको लिखित में लिखिए। देन आएगा चैप्टर नंबर फोर मैप प्रोजेक्शन। तो सेम मेन हेडिंग डालिए, फिर उसके सब हेडिंग डालते चलिए, आप अच्छे ढंग से लिखते चलिए और इसको कंटिन्यू आप लिखते रहिए बहुत साइड पेज के। तो ये सब रिटर्न वर्क में करना है, ये भी आप लिखेंगे, ये सब रिटर्न वर्क करेंगे, ये पेज पर भी आप लिखिए, ठीक है। इसमें थोड़ा रिटर्न वर्क ज़्यादा है, हाँ। फिर ये आ जाएगा, आपने इसको दिखाना है कॉनिकल प्रोजेक्शन, तो इसको आप बनाएंगे, ठीक है। ये आप चाहें तो ये इमेज यदि आपका पेज थोड़ा सा आयताकार में होता है जिसकी लंबाई अधिक होती है, चौड़ाई कम होती है, तो लगभग ऐसा ही इमेज आपकी वहाँ पर बन जाएगी। तो आप इन दोनों को अपनी वाइट सीट पर बना सकते हैं। यदि आपको लगता है कि मेरा एक सीट पे नहीं आएगा तो आप दो सीट यूज कर सकते हैं और अच्छे ढंग से इसको किताब की मदद लेकर और टीचर की मदद लेकर सीखकर प्रोसेस को अच्छे ढंग से सीखते हुए अच्छे ढंग से इसको आप ड्रा कीजिए। देन ये लिखने का काम है, लिखिए, ठीक है। ये सब रिटर्न वर्क में रहेगा। देन आप ये लिखेंगे सिलेंड्रिकल इक्वल एरिया प्रोजेक्शन, ठीक है। तो इसमें ध्यान रखेंगे, यहाँ पर पहले ऊपर का ध्यान रखेंगे कि मेरा जो हेडिंग है वो अच्छे ढंग से आ जाएगा, स्पेस का ध्यान रखिए, फिर पेज का ध्यान रखिए और यहाँ पर सर्कल बनाइए और नियम के अनुसार कि कितने डिग्री पर कौन सा, ये यहाँ पर डिग्री के कोण पहले बना लीजिए और फिर डिग्री के कोण के आधार पर यहाँ से सीधी लाइन आप ग्राफ पेपर, इसको आप ग्राफ पेपर पर बनाकर भी अपनी सीट पर चिप पेस्ट करिए, ठीक है। तो वो एक अच्छा तरीका होगा। नॉर्मली आप सीधी सीट पर भी इसको बना सकते हैं, लेकिन ये साइंटिफिकली अच्छे ढंग से बिल्कुल स्केल की मदद से आपने बनाना है। एंगल जो है वो ध्यान रहे, कई बार विद्यार्थी बगैर एंगल के ही इसको केवल एक फॉर्मेलिटी करने पे आ जाते हैं, तो वो एक अच्छा डायग्राम नहीं बनता है और वो वास्तव में डायग्राम आपका ये प्रोजेक्शन होगा भी नहीं। तो आपने इसको एंगल डिग्रीज के हिसाब से ही इसको बनाना है। ग्राफ पेपर की आप इसमें मदद ले सकते हैं।
देन ये सारा काम आप लिखेंगे, ये सब लिखने का काम रहेगा इस चैप्टर से। देन ये आ जाएगा मर्केटर्स प्रोजेक्शंस, ठीक है। इसमें सीधा सीधा आप ग्राफ पेपर को यूज करिए, ग्राफ पेपर पर इसको मर्केटर स्केल को दिखाकर और फिर उसको वाइट सीट पर पेस्ट कर दीजिए और उसके ऊपर ये वाला हेडिंग स्टेंसिल से आप लिख दें। देन ये सारा लिखने का काम रहेगा। देन आएगा चैप्टर नंबर पाँच, टोपोग्राफिकल मैप्स, स्थलाकृतिक मानचित्र। तो ये सारा आप लिखने का काम करेंगे, ये सब लिखिए। फिर आपके पास फाइल में इंडिया का मैप होगा, यदि फाइल में नहीं है तो वैसे परचेज कर लीजिए या आप स्टेंसिल से बनाइए और उसको ऐसे डिग्रीज में बराबर बराबर इक्वल डिग्रीज में, जैसे आप देख रहे हैं यहाँ पर चार चार डिग्री का डिफरेंस दिखाया गया है, ठीक है, देशांतर में, और चार डिग्री का ही डिफरेंस दिखाया गया है लैटिट्यूड में यानी अक्षांशों में। उसके आधार पर ड्रा करके आप फिर इसको बनाइए। आप इसके लिए ट्रेसिंग टेबल का भी मदद ले सकते हैं। Geography लैब में ट्रेसिंग टेबल होती है तो उस पर अपनी किताब का नीचे पेज रखिए और ऊपर अपनी सीट रखिए और इसके आधार पर इसको आप ड्रा कर सकते हैं, तो वो भी एक तरीका हो सकता है। देन आएंगे कॉन्वेक्शनल साइन एंड सिंबल्स, यानी रूढ़ चिन्ह जो स्थलाकृतिक मानचित्र पर प्रयोग किए जाते हैं। तो मैंने तो ये सारा का सारा एक में ही आपको दिखा दिया, लेकिन आप इस पर एक सीट पर ये आएंगे नहीं आपके, क्योंकि वहाँ पर बहुत भीड़ भाड़ हो जाएगी। तो आप क्या करिए, इसको लगभग तीन हिस्सों में बांट लीजिए या कोशिश करिए तीन में बट जाए। आपके पास सफिशियंट पेज है, तीन वाइट सीट, वाइट सीट पर आप इसको बनाएंगे। कुछ एक हिस्से को बनाइए, वहाँ पर जो सिंबल बना रहे हो उसके साथ, जैसे ये वाला रोड जो है ये है, ठीक है, और तो ये ऐसे आप इसको दिखाएंगे कि ये रोड है, ये मेटल रोड है, ठीक है, और ये साथ में इसका डिस्टेंस भी दिखा रहा है। तो इस आधार पर आप इसको अलग-अलग करके रिप्रेजेंट करिए, थोड़े-थोड़े हिस्से में इसको रिप्रेजेंट करते रहिए। तीन पेज पर आप बनाओगे तो ये ज़्यादा प्रभावशाली लगेगा। तीनों पर ऊपर हेडिंग सेम रहेगा, हेडिंग तीनों पर सेम रहेगा, ठीक है। तो ऐसे आप इसको ड्रा करेंगे। देन आएगा कंटूर्स यानी समुच्चय रेखा। तो इसको पहले लाइनदार पेज पे लिखते चलिए, ये सारा लाइनदार पे लिखेंगे। देन ये भी लाइनदार पे लिखेंगे। ये जो इमेज है ये आप, क्योंकि इमेज है ये आपको समझाने के लिए है कि ये एक माउंटेन स्लोप है, जेंटल स्लोप है और ये वाला स्टीप स्लोप है। तो एक्चुअल में पिक्चर आपके लिए लगाई गई है, मैंने जानबूझ के आपकी किताब की मदद से, कि विद्यार्थी इसको समझ सकें कि जेंटल स्लोप क्या होता है यानी हल्का ढलान क्या होता है और स्टीप स्लोप यानी तीव्र ढलान क्या होता है। तो ये इमेज चाहो तो आप इसकी पेस्ट भी कर सकते हो या पेंसिल से इसको थोड़ा बहुत ड्रा भी कर सकते हो, लेकिन ये लाइनदार पेज पे है।
ज़रूरत भी नहीं है, आप चाहो तो इसको हटा सकते हो, केवल ये ऊपर वाले पोर्शन लिखिए। जो असली काम आपने करना है वाइट सीट पे वो ये है, ठीक है। इसको आप बनाएंगे, पहले यहाँ पर ए बी स्केल आप ये एक लाइन ले लेंगे, फिर इसके हिसाब से डिस्टेंस के अनुसार ये दिखाएंगे और देन उसकी जो नीचे लाइन है उनको मिलाते जाएंगे, ठीक है। और नीचे से भी आपने सेम जो डिस्टेंस यहाँ पर 100, 200, 300 का गैप लिया है, तो यहाँ पर भी ग्राउंड से 100, 200, 300 मीटर का वो ले लेंगे। तो जहाँ पर ये लाइन 100 की 100 पे, 200 की 200 पे, 300 की 300 पे मिलेगी, तो फिर बाद में वहाँ पर आप फ्री हैंड से इसको लाइन को मिला देंगे, तो आपका ये जेंटल स्लोप का एक कंटूर जो डायग्राम हमारा वो बन जाएगा। इसी प्रकार से स्टीप स्लोप का, तो एक ही पेज पर ये दोनों आप लिख सकते हैं, जेंटल स्लोप और स्टीप स्लोप ये आप नीचे भी लिख सकते हैं और चाहें तो ऊपर मेन हेडिंग के रूप में भी दर्शा सकते हैं। इसी प्रकार से टाइप्स ऑफ लैंड फॉर्म्स हैं, तो सेम प्रोसेस यहाँ पर है, पिक्चर आपको समझाने के लिए है। इसको आप लिखेंगे दोनों को, ये मेन हेडिंग लिख देंगे अपने लाइनदार पेज पर और ऐसा इमेज आपका बनेगा वाइट सीट पर, ठीक है। तो ये आप ऊपर आप हेडिंग लिख देंगे कॉनिकल स्लोप और प्लेट्यू यानी पठार, ठीक है, जो आपकी शंकुनुमा पर्वत है और ये पठार है, तो दोनों का ये वाला आप पेंसिल के पहले पेंसिल से बनाइए, टीचर से चेक कराइए, चेक कराने के बाद अप्रूव हो जाए तो इसको इस पे स्केच पेन और पतली पिन का ब्लैक पेन आप यूज कर सकते हैं। देन आएगा chapter number six, introduction of remote sensing. तो ये सारा का सारा आपका लिखने का काम है, ये आप लिखिए, लिखते समय याद रखिए। फिर आप एक पेज पर वाइट सीट पर ये इमेज बनाएंगे, stages in the remote sensing, यानी जो रिमोट सेंसिंग होती है उसके चरण क्या होते हैं, तो ये आप सारा डायग्राम को लिखेंगे। इंग्लिश वाले विद्यार्थी इंग्लिश मीडियम में लिखेंगे, हिंदी वाले विद्यार्थी Hindi Medium में लिखेंगे, लेकिन इंग्लिश में आप Hindi Medium वाले विद्यार्थी भी इंग्लिश में ही इसको लिख सकते हैं। ये जो था ना आपका, ये वाइट सीट पे आप बनाएंगे, वाइट सीट का काम है ये, ठीक है। तो ये सारा आप लिखेंगे लाइनदार पेज पे, ये भी लाइनदार पेज पे लिखिए। देन ये आप इमेज बनाएंगे, ये इमेज आपकी बन जाए, पेंसिल से आप बना सकते हैं अच्छे ढंग से, यदि नहीं बने तो इनकी इमेज आप प्रिंट निकाल लीजिए, ब्लैक एंड वाइट है, कलर मिल जाए तो सबसे अच्छा है, तो उसको पेस्ट कर लीजिए, ठीक है। और ऊपर ये हेडिंग आप डाल लेंगे, the orbit of the sun synchronization and geostationary satellites, ठीक है। दोनों का अलग-अलग होते हैं, दो टाइप्स के सैटेलाइट होते हैं हमारे, जिनको आप इसमें यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रहे हैं। देन आप ये वाली इमेज बनाएंगे वाइट सीट पर, process of the remote sensing, यानी जैसे सोलर एनर्जी आती है उसका फिर टारगेट एरिया होता है, फिर जहाज़ से या सैटेलाइट से हम उससे रोशनी को सेंस करते हैं और फिर वो डाटा जो है नीचे मेन स्टेशन पे ट्रांसमिट किया जाता है और देन उसकी हम प्रोसेसिंग करते हैं और उसके द्वारा फिर हम मैपिंग करते हैं, ठीक है। तो इसे सैटेलाइट इमेजनरी या रिमोट सेंसिंग बोला जाता है। तो ये सारा काम आप लिखेंगे, तो ये सारा आप लिखते रहिए। इसमें सेंसर के बारे में बताया गया कि कौन से कौन से सेंसर्स हैं। ये आप बनाएंगे वाइट पेपर पर, वाइट सीट पर, ठीक है। दो टाइप्स के स्कैनर होते हैं जिसमें आप देख रहे हैं, एक वर्टिकली जैसे आपका गाड़ी का वाइपर होता है वैसे काम करेगा, या जैसे आप झाड़ू लगाते हैं तो ऐसे झाड़ू की तरह से काम करेगा, और दूसरा लगातार स्कैनिंग काम करेगा कंटिन्यू, कि अर्थ नीचे से रोटेट हो रही है, सैटेलाइट उसको लगातार स्कैन किए जा रहा है। तो इस प्रकार के सेंसर की दोनों की दोनों टेक्नोलॉजी को आप इसमें ये वाइट सीट पर बनाएंगे। ऊपर मेन हेडिंग लिखेंगे, फिर इमेज बनाएंगे, फिर नीचे उनका दोनों का नाम लिख देंगे। देन ये सारा काम आपका लिखने का है, इसको आप लिखिए लाइनदार पेज पे, ये सब लाइनदार पे लिखते चलिए कंटिन्यू। तो ये थी आपकी प्रैक्टिकल फाइल की आप किस प्रकार से तैयार करेंगे। ये फाइल आपको मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन के उसमें दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन में इनके सारे लिंक चैप्टर वाइज आपको ये सारी फाइल मिल जाएगी। पुराने कुछ स्टूडेंट की फ़ाइल के ऊपर भी मैंने वीडियो बनाई है, आप उनसे भी मदद ले सकते हैं कि कैसे विद्यार्थियों ने अपनी फ़ाइल को अच्छे ढंग से डेकोरेट किया है, ठीक है। और वहाँ पर कुछ कमियाँ उनकी जो रही थी वो कमियाँ आपने रिपीट नहीं करनी है, आप अच्छे ढंग से अपनी फ़ाइल बनाएंगे। Thanks, have a nice day.